दीवाली के बाद मुख्य रूप से उत्तर भारत में मनाए जाने वाले mahaparva chhath को लेकर सभी जगह उत्साह देखने को मिल रहा है। आज यानी शनिवार को जहां व्रत रखने वाली महिलाएं उदित होते भगवान सूर्य को अर्घ्य देकर अपना व्रत पूरा कर रही हैं, तो वहीं इससे एक दिन पहले Azamgarh में शुक्रवार को नदियों और तालाबों के घाटों पर अस्ताचलगामी भगवान भास्कर को अर्घ्य देने की रस्म को पूरा किया गया। इस दौरान छठ घाटों पर उपस्थित आम और खास सभी लोगों ने chhathi maiya की श्रद्धापूर्वक पूजा की। कोरोना को लेकर प्रशासन की तरफ से तमाम तरह की गाइडलाइंस बनाई गई थी और खुद cmyogi ने लोगों को इस महापर्व को घर पर ही रहकर मनाने की अपील की थी और खुद cmyogi ने लोगों से इस महापर्व को घर पर ही रहकर मनाने की अपील की थी, लेकिन इसका असर आंशिक रूप में ही देखने को मिला। हालांकि इस बार महिलाओं ने घर पर ही पानी के किसी बड़े बर्तन में रखकर पूजन अर्चन किया। शुक्रवार की शाम भगवान सूर्य को अर्घ्य देने के समय शहर से लेकर ग्रामीण अंचलों में चहल पहल रही। घाघरा, तमसा समेत सभी छोटी नदियों, पोखर, तालाबों के साथ घरों व मोहल्लों में विशेष रूप से तैयार जल कुंड में भगवान सूर्य को अर्घ्य अर्पित करने के साथ ही लोक पर्व छठ का मुख्य अनुष्ठान आरंभ हो चुका है। भगवान सूर्य को अर्घ्य देने जाने वाली महिलाओं द्वारा गाए जाने वाले छठ गीतों से जनपद के सभी गली मोहल्ले गूंज उठे। विभिन्न घाटों पर महिलाएं पैदल ही समूह में chhathi maiya के गीत गाते हुए नजर आई। समूह में छठ व्रतियों के साथ साथ परिवार के अन्य लोग भी शामिल थे। वहीं मन्नत पूरी होने पर कई व्रती महिलाएं सड़क पर साष्टांग होकर पहुंची। इस दौरान घाटों पर अर्घ्य के लिए आने वाले श्रद्धालुओं की सुविधा और सुरक्षा को देखते हुए प्रशासन की ओर से अभूतपूर्व इंतजाम किए गए थे।
हर खबर पर होगी आपकी पकड़। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल vidrohi anand को और बेल आइकॉन दबाना न भूलिए।